हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Manish और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Shri Ram Agarbatti. तो आज के इस नए टॉपिक में मैं आपको बताने वाला हूँ सेकंड लेयर स्टिक के बारे में। तो सेकंड लेयर स्टिक क्या है, बहुत लोगों को थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है मशीन में चलाने के लिए। तो अभी मैं दरअसल अभी मशीन चला ही रहा था तो मैं थोड़ा सा दिमाग में ख्याल आया कि लोगों को इसके बारे में बताया जाए। तो आप देखिए, मैं सेकंड लेयर स्टिक रखा हुआ हूँ। बहुत लोगों की दिक्कत होती है कि सेकंड लेयर स्टिक उनके मशीन में चल नहीं पाता है। तो इनका सबसे बड़ा कारण है कि ये मशीन थोड़ा सा फर्स्ट लेयर के मुकाबले थोड़ा सा इसमें रेट कम होने के कारण क्वालिटी भी इसका थोड़ा सा कम होता है। मतलब आ, कहने का मतलब ये है कि जितना फिनिशिंग फर्स्ट लेयर में होता है उतना इसमें नहीं हो पाता है और फिनिशिंग बहुत ही कम होता है इसमें। तो आपको सबसे पहले ये करना है, अगर आप सेकंड लेयर स्टिक चलाते हैं या चलाना चाहते हैं तो उनको सबसे पहले आप लेके आएंगे जैसे मार्केट से, तो उन उसे थोड़ा सा आपको छटनी करना होगा। छटनी करने का मतलब ये है कि उसमें जो छोटा मोटा टुकड़ा है या फिर जो काट छाट है या फिर पतला स्टिक जो है उसे आपको निकाल लेनी है। और निकालने के बाद आप उसे कलर कर लीजिए, पूरा अच्छी तरह से छटाई करने के बाद आप कलर करिए तो चलाने में थोड़ा सा दिक्कत नहीं होगा। ये स्टिक जो मैं रखा हुआ हूँ ये पूरी छटी हुई है, मतलब मैं इसको साफ़ करके अभी चला रहा हूँ। तो मैं सोचा कि इस जैसे ये स्टिक है तो सेकंड लेयर स्टिक में ऐसी ही होता है, थोड़ा सा बेंड स्टिक आएगा या फिर जो छीला हुआ स्टिक आएगा या टुकड़ा स्टिक आएगा, तो ऐसे स्टिक को आपको छांट के निकाल लेना है, तभी आपका ये सेकंड लेयर स्टिक चल पाएगा। ये स्टिक मैंने पूरी सफाई करके रखी है। एक आध दो स्टिक मैं आपको दिखाता हूँ कि उसमें प्रॉब्लम क्या होता है। सेकेंड लेयर स्टिक क्या है, मार्केट में आपको थोड़ा सस्ता मिल जाता है फर्स्ट लेयर के मुकाबले, लेकिन इसमें यही छोटा छोटा कुछ प्रॉब्लम होता है। आ, लेकिन आ, मेरी माने तो आप सेकेंड लेयर स्टिक ही चलाएं, क्योंकि फर्स्ट लेयर स्टिक बहुत ही महंगा आता है और उसमें सबसे दूसरी बड़ी बात है कि वो काउंटिंग भी उसमें कम आता है, क्योंकि वो वज़न होता है ज़्यादा। सेकेंड लेयर स्टिक क्या है, हल्का आता है, उतना वज़न नहीं होता इसमें। और काउंटिंग इसमें देखा जाए तो तीन हज़ार से लेके पैंतीस सौ के आसपास इसमें काउंटिंग आता है और फर्स्ट लेयर में आपको काउंटिंग नहीं मिलेगा। फर्स्ट लेयर स्टिक अगर मेरे पास होता तो मैं दिखाता। फर्स्ट लेयर में आप एक के जी का काउंटिंग उसमें देखेंगे तो वो काउंटिंग आता है लगभग लगभग तीन सौ, तीन हज़ार के, तीन हज़ार प्लस में ही आता है, इकतीस सौ के आसपास उसमें काउंटिंग आता है।
तो सेकेंड लेयर चलाने का यही फ़ायदा है, एक तो आपको ये सस्ता मिल जाता है और दूसरी चीज़ इसमें काउंटिंग ज़्यादा आता है। मतलब फर्स्ट लेयर के मुकाबले इसमें आपको काउंटिंग 300 से 400 स्टिक एक्स्ट्रा मिल जाता है। मैं हमेशा से ये सेकेंड लेयर स्टिक ही चलाता हूँ। तो आप यही कीजिए कि थोड़ा सा इसको आप सफाई कर लीजिए और उसके बाद चलाइए, क्योंकि यही छोटी छोटी जो बचत जो है इसी से आप अपना प्रॉफिट निकाल सकते हैं और इसमें आपको ज़्यादा नुकसान भी नहीं होगा। आप अच्छे से सफाई कर लीजिए और उसके बाद आप अपने मशीन में इसको चलाइए। ये स्टिक मैं सफाई करके रखा हुआ हूँ, अब देख सकते हैं पूरी फर्स्ट लेयर टाइप की ही आपको दिखेगी। थोड़ा थोड़ा एक दो बार आपकी मशीन रुकेगी, कुछ कुछ तो आएगा ही, और वो फर्स्ट लेयर में भी वैसा ही होता है, उतना ज़्यादा स्मूथ उसमें भी नहीं चलता। थोड़ा थोड़ा कभी कभी क्वालिटी क्या है एकदम सही नहीं आ पाता है। फर्स्ट लेयर स्टिक आप ख़रीदेंगे तो कभी कभी आपको अच्छा मिलेगा मार्केट में, और कभी कभी उसका क्वालिटी भी नहीं रहेगा। तो उससे अच्छा है कि आप सेकंड लेयर ही चलाएं। तो मैं अभी रखा हुआ हूँ और सेकंड लेयर स्टिक रख लिया हूँ, स्टार्ट करके मैं आपको दिखाता हूँ। ऐसे थोड़ा थोड़ा एक आध बार रुकेगा ज़रूर, लेकिन चलेगा ये, अब उतना ज़्यादा दिक्कत नहीं होता। जैसे स्टिक है, अब दिख रहा होगा आपको, ये स्टिक है बहुत पतला हुआ है, पतला है। अब छटाई में क्या है, अब एकदम से तो नहीं इसको साफ़ नहीं कर सकते, लेकिन कभी-कभी एक आध बार होगा ये आके रुकेगा मशीन में आपकी।
आप देख रहे हैं कि स्टिक कितने बढ़िया से चल रहा है। तो आप ही अगर सेकेंड लेयर चलाने की सोच रहे हैं तो आप वही कीजिए, थोड़ा सा उसको सफाई वगैरह कर लीजिए, उसके बाद आप चलाइए। मशीन इसमें बहुत अच्छी ही चलती है, उतना ज़्यादा दिक्कत नहीं होता है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले टॉपिक में नए प्रॉब्लम के साथ। तब तक के लिए हमारे channel को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और लोगों में ज़रूर शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।